Aaj Tak radio सुनता है सारा जहाँ।
हेलो गुड मॉर्निंग 26 July बुधवार का दिन और सुबह सवेरे के पॉडकास्ट आज का दिन में आपका स्वागत है। मेरा नाम है ख़ुशबू कुमार।
अमेरिका की संसद में जाकर बात करने का वक्त है, पर खुद की संसद में आकर मणिपुर शब्द बोलने से नफरत है।
सरकार को कोई डर नहीं है। चर्चा जिसको करनी है मणिपुर पर, वो चर्चा करने आए।
मणिपुर के मसले पर संसद में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच ठनी हुई है। इस बीच विपक्ष सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने जा रहा है। नंबरगेम में पीछे ऑपोजिशन को इस कदम से क्या हासिल होगा, सुनेंगे। साथ ही हिंसा से मणिपुर के उद्योग धंधों को कितना नुकसान हुआ है, ये भी जानेंगे। उधर एक महीने से गायब चल रहे विदेश मंत्री qin गांग को चीन ने आखिरकार पद से हटा दिया है। इसके पीछे लग रही अटकलों में कितना दम है और चीन की सरकार का ये कदम वहाँ की सत्ता व्यवस्था पर किस तरह के सवाल खड़े करता है, समझेंगे। और रोटी बेटी के रिश्ते निभाने वाले भारत और नेपाल के बीच करेंसी को लेकर क्या झंझट है? भारतीय रुपया नेपाल में अपनी चमक क्यों खो रहा है और नेपाल सरकार के किस कदम से सीमा के इस तरफ़ हर रोज करोड़ों का नुकसान हो रहा है? पता करेंगे, लेकिन सबसे पहले सिक्सटी सेकेंड्स हेडलाइन सुन लेते हैं सूरज कुमार से।
शुक्रिया खुशबू। आज लोकसभा में केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाएगा विपक्ष। कांग्रेस ने लोकसभा सांसदों से मौजूद रहने को कहा। दिल्ली एनसीआर में सुबह से बारिश जारी, महाराष्ट्र, गुजरात समेत पाँच राज्यों के लिए अलर्ट। आईएमएफ ने भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट बढ़ाया, फाइनेंशियल ईयर 2024 में 6.1 फ़ीसदी रहने का अनुमान। मेघालय सीएम ऑफ़िस पर हमले के 22 आरोपी गिरफ़्तार, दो महिला नेता शामिल, दो टीएमसी नेताओं पर भी उकसाने का आरोप। ग्रीस में जंगल की आग बुझा रहा प्लेन क्रैश, दो पायलट की मौत। रूस के रक्षा मंत्री नॉर्थ कोरिया पहुँचे, कई अहम मुद्दों पर करेंगे चर्चा।
मणिपुर हिंसा पर संसद में चर्चा कराए जाने को लेकर सरकार और विपक्ष आमने सामने हैं। विपक्षी सांसद पार्लियामेंट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान की मांग पर अड़े हुए हैं। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक बार फिर कहा कि वो मणिपुर पर चर्चा के लिए तैयार है। उन्होंने इस बाबत राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में leader of opposition Adhir Ranjan Chowdhury को पत्र भी लिखा है। कल एक प्रोग्राम में pmmodi ने ऑपोजिशन की इंडिया अलायंस पर जमकर निशाना साधा। जवाब में विपक्ष भी सरकार को घेरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहता और अब ऑपोजिशन की तरफ़ से मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी चल रही है। कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि हम सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला रहे हैं क्योंकि सरकार के ऊपर लोगों का भरोसा टूट रहा है।
हम चाहते थे कि प्रधानमंत्री मोदी मणिपुर पर बोले, लेकिन पीएम बात नहीं सुनते। वे सदन के बाहर कुछ बात करते हैं और सदन में बोलने से इनकार करते हैं। तो लोकसभा में जब ऑपोजिशन के पास नंबर्स नहीं हैं, फिर noconfidencemotion लाने से उन्हें क्या हासिल होगा? पूछा मैंने दिल्ली में Aaj Tak radio रिपोर्टर मौसमी सिंह से।
देखिए, इतिहास गवाह है कि पहले भी कई सरकारों के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है विपक्ष द्वारा, और ये ना सिर्फ ये जानते हुए भी कि संख्या विपक्ष के साथ नहीं है, अविश्वास प्रस्ताव लाए गए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी इस noconfidencemotion से सरकार को भी कटघरे में खड़ा करना होता है। कई बारी विपक्ष देश के अहम मुद्दों पर, संवेदनशील महत्वपूर्ण मुद्दों पर अविश्वास प्रस्ताव सरकार के खिलाफ लाती है ताकि उस मुद्दे पर चर्चा हो सके, और इस बार यही कारण नजर आता है क्योंकि लगातार विपक्ष को लगता है कि अब कोई चारा बचा नहीं, प्रधानमंत्री का बयान मणिपुर पे कराने को तैयार नहीं है सरकार, और ऐसे में noconfidencemotion लाकर ही वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री को कटघरे में खड़ा कर सकती है। इसलिए रूल नंबर 198 के तहत ये लाया जा रहा है, जिसमें ये अनिवार्य होता है कि लगभग 50 मेंबर जो हैं वो इस पर हस्ताक्षर करें और जो मेंबर मूव कर रहा है वो ये हाउस को बताए कि वो noconfidencemotion लाने जा रहा है, और इसके लिए सेक्रेटरी जनरल को लोकसभा में नोटिस देना होता है। तो कुल मिला के ये जो एक परसेप्शन बैटल है उसमें जनता को संदेश देना है विपक्ष द्वारा कि ऐसे नहीं तो इस तरह से ही सही हम सरकार से सवाल पूछ रहे हैं मणिपुर मसले पर।
मौसमी, कल मोदी कैबिनेट ने दिल्ली के सर्विसेज से रिलेटेड ऑर्डिनेंस को बिल की शक्ल देने पर मंजूरी दे दी है, तो इसके आज पार्लियामेंट में टेबल होने के आसार हैं क्या और इस पर कितना बवाल होगा?
देखिए, लगातार ये संशय विपक्ष के बीच में बना हुआ था कि कभी भी सरकार बिल ला सकती है, और जाहिर तौर पे क्योंकि अब कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है तो किसी भी दिन ये ऑर्डिनेंस आ सकता है और किसी भी हाउस में आ सकता है। इसीलिए आप देखिए कि 3 लाइन की विप भी जारी की गई है, जाहिर तौर पे क्योंकि लोकसभा में संख्या भारी है, मेजोरिटी में है बीजेपी सरकार, तो लोकसभा में लाने की संभावनाएं ज्यादा हैं क्योंकि किसी भी हालत में इसको पारित कराना चाहेगी सरकार। और कांग्रेस ने पहले से ही लोकसभा में 3 लाइन विप जारी कर दी है। अब हमें इंतजार करना होगा क्योंकि ऑर्डिनेंस को लेके लगातार जोड़-तोड़ चल रहा है। इंडिया अलायंस, जो इंडिया पार्टीज हैं, वो सब ऑर्डिनेंस के मसले पर आम आदमी पार्टी के साथ खड़ी हैं। ऊपर से हाल ही में बीआरएस जो है भारतीय राष्ट्रीय समिति, उसने भी कहा कि ऑर्डिनेंस के मसले पर हम आम आदमी पार्टी के पक्ष में वोट करेंगे। लेकिन ये सब आंकड़े जो हैं, ये घटजोड़ जो है, ये राज्यसभा में काम करेगा, क्योंकि लोकसभा में तो ये बड़ी आसानी से पारित हो जाएगा, लेकिन विपक्ष जबरदस्त हंगामा खड़ा कर सकता है और यही वजह है कि सभी दल जो है इस पूरे मसले पर अपनी कमर कसे हुए हैं। तो हो सकता है आज ही ये बिल संसद में आ जाए।
तो दिल्ली सरकार के सर्विसेज से जुड़े बिल को आज टेबल किया जा सकता है। वहीं मानसून सत्र से सस्पेंड किए गए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा मेंबर संजय सिंह का धरना संसद भवन के बाहर गांधी मूर्ति के पास जारी है। कल रात उनके समर्थन में विपक्षी सांसदों ने कैंडल मार्च भी निकाला था। बहुत बहुत शुक्रिया मौसमी सिंह। तो मणिपुर के मुद्दे पर सियासी रार ठनी है तो रुख करते हैं इम्फाल का और वहाँ मौजूद Aaj Tak radio रिपोर्टर ऋतिक मोंडोल से जानते हैं कि हिंसा से मणिपुर को कितना आर्थिक नुकसान झेलना पड़ा है।
मैंने कई सारे लोगों से बात की है जो यहाँ पर बिजनेस टाइकून है, जो एडमिनिस्ट्रेशन हेड्स है या फिर जो यहाँ पर किराने की दुकान चलाते हैं, इन सभी से बात की है। मणिपुर में करीब 2000 हेक्टर के करीब जो है पैडी फील्ड है, कुल 2-3 लाख लोग इसमें जुड़े हुए हैं एग्रीकल्चर में। और समझने की बात है उन एरियाज में जहाँ पर अभी भी हर रात गोलीबारी चल रही है, क्योंकि ये मिक्स बफर जोन बन गया है, यानी दोनों तरफ से जो लोग हैं आपस में गोलियों से लड़ाई करते हैं और रात भर यहाँ पर गोली चलती है। और उसी एरिया में जहाँ पर ज्यादातर जो खेतीबाड़ी की जमीन जो है वहां पर, इसके कारण पिछले तीन महीनों के करीब लोग जो है वहां पर खेतीबाड़ी से जुड़े हुए जो लोग हैं, चाहे वो माइनॉरिटी क्लास के हो या फिर मेजोरिटी एथनिक के सिटी के हो, वो नहीं जा पा रहे। इसका सीधा असर बाजारों में पड़ रहा है। यहाँ पर जो इम्फाल में जितने भी जरूरत की चीजें हैं, खाने का चीजें, वो लोकल सब्जी, लोकल चावल ये वगैरह वहां से ही आता है। और अब मानसून चल रहा है, इस यहाँ पर जो राइस का खेती चलता है वो भी अफेक्टेड हुए हैं। मैं कई बार उन इलाकों से गुजर रहा था तो मैंने देखा भी है कि उन सब खेती बाड़ी के जमीन में एक भी जो किसान है वो वहाँ पर नहीं दिख रहे, लोग नहीं दिख रहे। इसी इम्फाल में बहुत ही मशहूर एक बाजार है जो ईमा मार्केट कहलाता है। दरअसल तमाम ये महिलाएं हैं इस मार्केट का जो चलाते हैं। शहर के जितने भी बाजार के जो डिमांड है, यानी फूड ग्रेन के डिमांड, चाहे वो सब्जी हो, फल या फिर मछली, इन सबका जो है वो इसी मार्केट से किया जाता है। तो मैं वहां पर गया हुआ था, उनकी जो सेक्रेटरी या फिर जितने भी दुकान चलाते हैं उन महिलाओं से हमने बात की, तो उन्होंने कहा कि, कि जिस तरीके से बुरे तरीके से प्रभाव वो झेल रहे हैं पिछले तीन महीनों से, क्योंकि एक तो यहाँ पर जो है सोर्सेज जो है, जिस रास्ते से जो सप्लाई आना है वो इफेक्टेड हुआ है, और इसके साथ साथ बाजारों में लोग खरीदारी कम करने कम आ रहे हैं और कई गुना ज्यादा प्रॉब्लम जो हो रहा है इसमें, इसका इस तरीके से है क्योंकि जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वो बिल्कुल ठप हो गया है, बंद हो गया है। माइग्रेशन भी हुए हैं, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी की हो। हम जिन होटलों में घूम रहे हैं, ज्यादातर होटलों में जो है वो कोई टूरिस्ट फिलहाल नहीं है, है तो सिर्फ पत्रकार लोग जो देश भर में से यहाँ पर पहुंचे हैं या फिर जो पुलिस अधिकारी जो आए हुए हैं। तो इसके चलते जो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री है वो भी बड़े बुरे मार वो झेल रहे हैं। इसके साथ साथ जो बड़े इंडस्ट्रीज की अगर बात की जाए तो इम्फाल शहर के अंदर उस तरीके से बड़ा इंडस्ट्री नहीं है। कुछ वेयर हाउसेस या फिर प्रोजेक्ट जो है वो बिल्कुल उसी एरियाज में है, हिल या फिर जो डाउन हिल है उन इलाकों में है, वहां पर भी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो बिल्कुल बंद हो चुका है या फिर लोग जो कर्मी जो थे वो नहीं थे।
तो हमारे साथ थे ऋतिक, जिनसे आपने सुना कि कैसे हिंसा ने मणिपुर में लोगों के रोजी रोजगार और कारोबार पर चोट किया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका ऋतिक। और अब बात करते हैं पड़ोसी मुल्क चीन की, जिसके विदेश मंत्री qin gang के अचानक गायब हो जाने से अटकलों का बाजार तो गर्म ही था, लेकिन कल चीन ने किन को इनके पद से हटा भी दिया है। उन्हें सात महीने पहले ही चीन का विदेश मंत्री बनाया गया था, लेकिन पिछले एक महीने से वे सार्वजनिक तौर पर नजर नहीं आए और उनके मंत्रालय ने भी इस पर चुप्पी साधे रखी। कभी उनके अस्वस्थ होने की खबरें आ रही थी तो कभी अमेरिकी टीवी एंकर से अफेयर की। इसके बाद कल उनकी जगह कम्युनिस्ट पार्टी के विदेश मामलों के प्रमुख वांग यी को एक बार फिर से चीन के विदेश मंत्रालय की कमान सौंप दी गई है। हालांकि qin gang को चीन के राष्ट्रपति xi jinping का करीबी भी माना जाता है, लेकिन उनको पद से हटाने का कोई कारण नहीं बताया गया है। तो ये मामला कितना गंभीर है और किन को लेकर जो कयास लगाए जा रहे हैं वो कितने सच हैं, पूछा मैंने इंटरनेशनल मामलों के जानकार प्रकाश केरे से।
अब देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी शक्तियों में से एक की सरकार में इस तरीके का अपना क्रम होना निश्चित रूप से गंभीर बात है। और पहले भी ये माना जा रहा था, मैंने आपके यहाँ ही मैंने कहा था कि अगर ये मसला कुछ दिन और चलता है तो फिर इसकी गंभीरता और बढ़ जाएगी। तो एक रिजल्ट हमारे पास अभी है, लेकिन इसका दूसरा पहलू उससे भी ज्यादा दिलचस्प, चीन की जो सत्ता व्यवस्था है, जो उसकी हायरार्की है, उसमें स्टेट काउंसिलर का पद जो है, अभी जो पांच लोग हैं उसमें, वह पद उप प्रधानमंत्री के ठीक नीचे आता है और मंत्रियों से ऊपर होता है। उसमें qin gang जो है उसमें मेंबर हैं, तो उनको विदेश मंत्रालय से तो हटा दिया गया, लेकिन स्टेट काउंसिलर पद से नहीं हटाया गया, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि कोई स्पेसिफिक कारण नहीं बताया गया है। तो मेरा अपना अनुमान ये है कि हम लोगों को दो महीना और इंतजार करना पड़ेगा। हर दूसरे महीने इनकी बैठक होती है स्टैंडिंग कमेटी की, जो कि अभी हुई तो जिसमें यह निर्णय लिया गया है। तो अगर उसमें स्टेट काउंसिलर पद से हटाने का निर्णय हो जाए तो फिर इसका मतलब ये है कि कम्युनिस्ट पार्टी के लीडरशिप की नजर में qin gang जो है अब उन भरोसेमंद नहीं रहे। एक इंडिकेशन ये मिलेगा हमें। दूसरा, मुझे लगता है कि अगर ये पर्जिंग होती या कोई बहुत सीरियस मसला होता तो इतना हील हवाल नहीं होता। खासकर पिछले कुछ सालों से भ्रष्टाचार के मसलों पे, किसी भी तरीके का राजद्रोह, देशद्रोह के मसले पे काफी गंभीरता से कम्युनिस्ट पार्टी उसको टैकल करती है। तो मुझे नहीं लगता कि, अभी तक मुझे नहीं लगता कि qin gang का मसला उस स्तर का है। मुझे लगता है कि किसी जो हमने पहले सुना है, हो सकता है कि अब वो कितना सच है कितना नहीं सच है, जो अफवाह है उनके अफेयर को लेके, तो मुझे लगता है कि एक तरीके का ये डिसिप्लिनरी एक्शन है।
तो वांग ई प्रकाश जी जो पहले भी चीन के विदेश मंत्री रह चुके हैं, उन्हें फिर से ये ज़िम्मेदारी दी गई है, तो क्या इसे एक मेक शिफ्ट अरेंजमेंट की तरह देखना चाहिए?
अभी देखिए ब्रिक्स की बैठक होनी है, शिखर सम्मेलन होना है, ब्रिक्स देशों के राजनेता पहुंचेंगे वहां पे। साउथ अफ्रीका में जहां पे हो रहा है ये आयोजन, अफ्रीका के सारे देशों के लोग पहुंचेंगे, कई सारे और देशों को जो है उनके नेताओं को बुलाया जाएगा पर्यवेक्षक के रूप में और अतिथि के रूप में। तो ऐसे समय में चीन जो कि ब्रिक्स का सबसे महत्वपूर्ण सदस्य है, उसका एक फुल टाइम फॉरेन मिनिस्टर होना जरूरी था, तो इसलिए एक फॉरेन मिनिस्टर उन्होंने नियुक्त किया है। वांग ई जो हैं, जो अभी टॉप डिप्लोमेट हैं और फॉरेन अफेयर्स के कम्युनिस्ट पार्टी के चीफ हैं, तो आमतौर पे ऐसा नहीं होता कि दो दो पदों पे लोगों को रखा जाता है, तो वो मुझे लगता है कि एक अस्थायी व्यवस्था है। qin गांग जो हैं वो स्वास्थ्य कारणों की वजह से भी अनुपस्थित होंगे, ये लग रहा है। कम्युनिस्ट पार्टी के इतिहास को अगर आप देखेंगे तो जिनको इस तरीके से दंडित किया जाता है या किनारे किया जाता है या पर्जिंग की जाती है, वो नेता बाद में फिर से आ जाते हैं पार्टी की मुख्य धारा में और बड़े बड़े पदों पे जाते हैं, जिसका कि एक सबसे बड़ा उदाहरण पूर्व चेयरमैन देंग जियाओपिंग है और दूसरे सबसे बड़े उदाहरण अभी जो चीन के राष्ट्रपति xi jinping है। इन लोगों को भी पनिशमेंट दिया गया, इन लोगों की भी पर्जिंग हुई, लेकिन आज देखिए जब वापस लौटे और ये बड़े बड़े पदों पे ये लोग रहे।
अच्छा, और चीन में वजह सामने आए बिना किसी सीनियर ऑफिशियल या मिनिस्टर का इस तरह से लंबे वक्त के लिए गायब रहना कोई नई बात तो नहीं है, लेकिन चीन की सरकार में जिस तरह से qin gang का कद बढ़ा बहुत कम समय में, सीनियर लीडर्स को वो पछाड़ कर xi jinping के विश्वास पात्र बने, लेकिन सात महीने में ही प्रकाश जी उनको हटा भी दिया गया। तो ये चीन की टॉप लीडरशिप और जो उसकी ट्रांसपेरेंसी है उसके बारे में क्या रिफ्लेक्ट करता है, क्या बताता है?
जहाँ पे राजशाहियां हैं, जहाँ पे एक पार्टी का शासन है, तो वहां पे टॉप लेवल पे बहुत तरीके की चीजें जो है गोपनीय रखी जाती हैं। इवन जो जिनको हम लोग बहुत खुले हुए लोकतंत्र बोलते हैं, वहां भी, जैसे मान लीजिए कि क्या अमेरिका के राष्ट्रपति की जो स्वास्थ्य संबंधी अभी स्थिति है, क्या वो हमें पता है? क्या हमारे देश में हमारे प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और बड़े नेताओं के हेल्थ बुलेटिन रोज नियमित रूप से दिए जाते हैं क्या? बहुत हुआ तो जब भर्ती हो जाते हैं तब पता चलता है कि हाँ भाई अभी स्थिति ठीक है, नियंत्रण में है ही है हुआ, लेकिन बहुत कुछ ब्यौरा यहाँ भी नहीं दिया जाता। तो एक तो ये चीज है। दूसरी चीज जो ट्रांसपेरेंसी वाली बात है वो बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए ट्रांसपेरेंसी ये लोग दो कारणों से बहुत दूसरे तरीके से हैंडल करती हैं ये, जैसे ये व्यवस्थाएं जो हैं, जैसे चीन में आप देखेंगे, चाहे जैसे सऊदी अरबिया में अभी पीछे हुआ जब शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जब उन्होंने टेक ओवर किया तो आपने देखा कि सौ से ज्यादा राजकुमारों को जो है वो होटल में नजरबंद रखा गया है, सबसे जो है हलफनामा लिया जा रहा है, उनके पैसे का हिसाब लिया जा रहा है, फिर पद इधर उधर किए जा रहे हैं। बहुत सारी बातें उस समय कही गई, लेकिन बाद में वो सब भी हुआ, लेकिन बाद में वो सारे लोग अपने अपने उस, उन्हीं कामों पे लौट गए। तो इस तरीके से चीजें, या चीन में जैसे मैंने बताया कि ट्रांसपेरेंसी, एक तो ये कि चीन के भीतर और चीन के बाहर बहुत तरीके की बातें ना हो तो भाई बात को शुरू ही मत होने दो, ये मुझे लगता है, मेरा अपना ऑब्जर्वेशन ये है।
तो qin gang के बारे में चीज़ें क्लियर ना कर चीन खुद इन अटकलों को हवा दे रहा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश के लिए। हिमालय की गोद में बसा देश नेपाल भारत का प्यारा पड़ोसी रहा है। दोनों देशों के बीच रिश्ते इतने प्रगाढ़ रहे हैं कि आज तक इनके बीच खुली सीमा है। दोनों तरफ़ के लोग बिना पासपोर्ट और वीज़ा परमिट के एक दूसरे के मुल्क में आवाजाही कर सकते हैं। इतना ही नहीं, एक जैसा कल्चर होने की वजह से सीमावर्ती इलाकों में दोनों देशों के बीच वैवाहिक रिश्ते भी खूब हुआ करते हैं। क्रॉस बॉर्डर शॉपिंग और मार्केटिंग भी होती आई है, क्योंकि दोनों देशों की मुद्राएँ एक दूसरे देश में आसानी से चल जाती हैं। सरकारी दर के मुताबिक सौ रुपये की इंडियन करेंसी का वैल्यू नेपाली मुद्रा के 160 रुपए के बराबर है। लेकिन हाल फ़िलहाल के दिनों में इसमें पाँच से सात फ़ीसदी की गिरावट आई है। इसके अलावा भारतीय रुपया, जिसे नेपाल में भारो भी कहते हैं, इसका एक्सेप्टेंस बहुत कम हो गया है, यानी नेपाल के लोग इंडियन करेंसी लेना अवॉइड कर रहे हैं। बिहार में इंडिया टुडे हिंदी मैगजीन के कॉरेस्पॉन्डेंट पुष्यमित्र खुद ग्राउंड रियलिटी से दो चार होकर आए हैं। हमने उनसे ही बात की और पूछा कि नेपाल में ऐसा क्यों हो रहा है।
जो उसकी वजह है वो ये मानी जा रही है, या तो किसी भी तरीके से कुछ ऐसा सामान इंडिया में इलीगली आ रहा है जिसके कारण इंडियन करेंसी वहाँ ज्यादा जमा हो रही है। उसमें कई लोग कह रहे हैं कि सोने की तस्करी बढ़ गई है, कुछ लोगों का कहना है कि नारकोटिक्स की तस्करी बढ़ गई है। नेपाल के पक्ष के लोगों का कहना है कि भारत से ज्यादातर लोग वहाँ जा रहे हैं और इंडियन करेंसी दे रहे हैं, तो हम लोग इंडियन करेंसी एक्सेप्ट कर ले रहे हैं, इसी कारण यहाँ जमा हो गया है, वो एक्सचेंज नहीं हो रहा है। मैं नेपाल गया तो जनकपुर में एक होटल में हम लोग खाना खाने के लिए रुके। वहाँ हमने सोचा कि इंडियन करेंसी देख के देखते हैं कि इनका क्या रिस्पॉन्स है। तो फिर हमने उन्हें इंडियन करेंसी का पाँच सौ रुपए का नोट दिया। तो होटल वाले ने कहा कि क्या आप नेपाली करेंसी नहीं दे सकते हैं, इंडियन करेंसी हम लोग नहीं ले रहे हैं अभी। तो मैंने पूछा कि क्यों, क्या दिक्कत है? तो उसका कहना था कि हमारे पास ऑलरेडी बहुत ज्यादा इंडियन करेंसी जमा हो गया है, इसको हम एक्सचेंज करने की कोशिश करते हैं तो वो एक्सचेंज ठीक से हो नहीं रहा है। दूसरा मैंने आगे चलने पर देखा कि बैरियर लगा के नेपाली पुलिस गाड़ी चेक कर रही थी, तो वहाँ एक इंडियन व्यक्ति कार लेके अपनी आए हुए थे, तो वो पकड़े गए थे। तो उस पर नेपाली पुलिस ने फाइन लगाया था क्योंकि उनके पास पेपर नहीं थे एंट्री के। तो उन, उन्होंने फाइन लगाया था तीन हजार रुपये नेपाली करेंसी का उन पर फाइन लगाया था। तो मतलब है कि वो दो हजार रुपये इंडियन करेंसी से भी कम होता है। इनके पास नेपाली करेंसी थी नहीं, ये लोग दो हजार रुपये इंडियन करेंसी उसके बदले देने के लिए तैयार थे, लेकिन पुलिस वाला कह रहा था हम इंडियन करेंसी लेंगे नहीं। तो फिर इन लोगों को आखिरकार ढाई हजार रुपये देने पड़े। इस तरह से दुकानों में मैंने देखा कि वो लोग इंडियन करेंसी नहीं ले रहे हैं। पेट्रोल पंप पर बाकायदा पोस्टर लगे हुए थे कि भारू पैसा बंद, यानी भारतीय रुपया हम लोग नहीं लेंगे। आप सोच समझिए कि ये वही नेपाल है जहाँ उन्नीस से पहले तक दोनों करेंसी चलती थी आधिकारिक रूप से। भारतीय रुपया भी वहाँ की आधिकारिक करेंसी थी। उन्नीस सौ में नेपाल राष्ट्र बैंक की जब स्थापना हुई तब जाके उन्होंने कहा कि अब हमारा एक ही करेंसी होगा। इसके बावजूद इंडियन करेंसी हर जगह लोग लेते थे, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इंडियन करेंसी की अपनी कीमत हुआ करती थी और उनको डॉलर एक्सचेंज में भी सुविधा होती थी। इसलिए हाल हाल तक इंडियन करेंसी वहाँ बहुत आसानी से आप पूरे नेपाल में यूज कर सकते थे और उनको कोई दिक्कत नहीं होती थी। सीमावर्ती भारतीय इलाके के लोगों का कहना है कि जब से 2000 के नोट बंद होने की घोषणा हुई तभी से ये घटनाएं हुई है कि इंडियन करेंसी का एक ही कीमत डाउन हुई है। उसकी वजह हालांकि बहुत साफ वजह तो नहीं वो लोग बताते हैं कि बहुत साफ साफ, लेकिन उनका कहना है कि 2000 के नोट को एक्सचेंज करने के लिए सोने की तस्करी बढ़ गई है।
अच्छा, और सीमावर्ती इलाकों में खासकर इंडिया के साइड जो व्यापार है, नेपाली कस्टमर्स की वजह से गुलजार रहा करता है, करोड़ों का बिजनेस रोज होता है, तो वहाँ अभी फ़िलहाल क्या माजरा है?
अभी हुआ क्या है कि नेपाल सरकार ने एक नया कानून अपने बजट में लागू किया है। वो ये है कि अगर कोई भी व्यक्ति सौ रुपये से अधिक का सामान लेके नेपाल आता है किसी दूसरे देश से, तो उसको कस्टम ड्यूटी चुकाना पड़ेगा। पहले यह था कि कोई भी व्यक्ति, नेपाल का व्यक्ति भारत आकर अपने पारिवारिक जरूरत के का सामान खरीद के जा सकता था। हाँ, बल्क में कोई सामान आता था, ट्रक पे जा रहा है, ट्रैक्टर पर जा रहा है, तो उसको कस्टम ड्यूटी चुकाना पड़ता था। और भारत से भी कोई व्यक्ति नेपाल में जाके कुछ खरीदता था तो वो भी वापस आता था तो उसको भी ड्यूटी नहीं लगती थी। लेकिन अब ये नया कानून आ गया है। इसके कारण क्या है कि लोग अगर आलू खरीद के भी जा रहे हैं, प्याज खरीद के भी जा रहे हैं, चावल खरीद के भी जा रहे हैं, कुछ भी खरीद के जा रहे हैं, चीनी खरीद के जा रहे हैं, तेल खरीद के जा रहे हैं, उनको रोका जा रहा है, परेशान किया जा रहा है कि आप कस्टम ड्यूटी चुकाइए। इसके कारण नेपाल ग्राहक आते थे वो अचानक बंद हो गए। उस इलाके में आना बहुत कम हो गया है, बहुत रेयर हो गया है। नेपाल सरकार ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उनके व्यापारियों का दबाव था कि ऐसे हमारे यहाँ व्यापार कैसे चलेगा अगर सब लोग इंडिया जाके सामान खरीदेंगे।
तो 1750 किलोमीटर लंबा ओपन बॉर्डर शेयर करते हैं इंडिया और नेपाल। इसमें 726 किलोमीटर सीमा बिहार से लगती है और अब दोनों तरफ से लोगों को ये परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अब चलते हैं सीधे सूरज कुमार के पास, जो देश दुनिया के अखबारों में छपी आज की बड़ी खबरों को आपको बताएंगे। Good morning Suraj.
ख़ुशबू, good morning. Hindustan Hindi अखबार से शुरुआत करते हैं, जिसकी हेडलाइन है सबसे पहले, दिल्ली में सेवाओं से जुड़े विधेयक को कैबिनेट की मंजूरी। तो जिस ऑर्डिनेंस को लेकर दिल्ली सरकार वर्सेस केंद्र सरकार खेला जा रहा था, उसे लोकसभा ने पास कर दिया है। और कैसे पास किया है वो हिंदुस्तान टाइम्स बताता है कि सिर हिलाकर पास कर दिया है, इससे सहमति जताई गई है। हिंदुस्तान टाइम्स ये भी लिख रहा है कि अब उसे राज्यसभा में पेश किया जाएगा। अब इस लोकसभा राज्यसभा में बिल तो पास हो रहा है, लेकिन एक प्रस्ताव है जो आज विपक्ष रखने जा रहा है, वो है अविश्वास प्रस्ताव। लोकसभा में आज उसे पेश किया जाएगा। और विपक्ष, जिन्हें अब इंडिया कहा जा रहा है, जिनके नाम को अब इंडिया कहा जा रहा है, उस इंडिया पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का तंज आता है। और वो तंज आपको एशियन एज, डेली गार्जियन और टाइम्स ऑफ इंडिया हर जगह दिखाई देता है। मैं फिलहाल डेली गार्जियन से ये कोट कर रहा हूँ क्योंकि उसने इस खबर को अपनी लीड स्टोरी में लिया है। इंडिया जो है वो मुजाहिदीन में भी रहता है, इंडियन मुजाहिदीन ईस्ट इंडिया कंपनी में भी है, और उन सभी लोगों ने इंडिया का इस्तेमाल किया जिन्होंने भारत को लूटा, और विपक्ष भी यही करने वाला है। तो इस तरह का उनका कुछ इशारा था। और तस्वीरें हैं डेली गार्जियन में बारिश की, लोगों के घुटने तक पानी भर गया है और ये दिल्ली की तस्वीर है। हालांकि नोएडा की भी तस्वीर मुझे दिखाई दे रही है और वो द टाइम्स ऑफ इंडिया में आपको मिल जाएगी। हिंडन रिवर के पानी से जो पार्किंग पूरा डूब गया उसकी तस्वीर है। इसके अलावा द टाइम्स ऑफ इंडिया की जो लीड स्टोरी है वो गोपाल कांडा केस को लेकर है, जिसमें गीतिका शर्मा जो कि एयर होस्टेस थी, उन्होंने सुसाइड किया। ये 2012 अगस्त की बात है और एक लेटर छोड़ा, सुसाइड नोट, जिसमें उन्होंने हरियाणा के गृह राज्य मंत्री रहे गोपाल कांडा को आरोपी बताया कि उनके ही कारण मैं आत्महत्या कर रही हूँ। लेकिन कल राउज एवेन्यू कोर्ट ने 11 साल बाद फैसला दिया है और ये कहा है कि गोपाल कांडा और गीतिका के बीच 7 से 8 महीने में कोई संपर्क नहीं था टेलीफोनिक, इसलिए क्रिमिनल इंटेंट है वो दिखाई नहीं देता, इसलिए उन्हें बेल दी जाती है। तो बेल पे अब रिहा हो गए।
और द एशियन एज अखबार में मणिपुर से जुड़ी खबर है। तीन महीने की हिंसा के बाद वहाँ की सरकार ने फैसला किया है कि जो इंटरनेट बैन है उसको पार्शली हटाया जाए। अभी फ़िलहाल जो ब्रॉडबैंड इंटरनेट है वो वापस मणिपुर में शुरू हो गया है, लेकिन जो मोबाइल नेट बैन है वो अभी भी जारी है। अखबार लिखता है कि वहाँ के जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स थे वो काफ़ी इसका विरोध कर रहे थे इन टोटल इंटरनेट बैन को लेकर, और सरकार तभी से दबाव में भी थी। तो उसके बाद जाकर ये फैसला लिया गया कि पार्शियल बैन लगाया जाए। और हिंदुस्तान टाइम्स अखबार में भी मणिपुर से जुड़ी एक रिपोर्ट है कि कैसे वहाँ पर कुकी समुदाय के लोगों ने बंकर्स बना रखे हैं, खुद को राइफल्स और बाइनोकुलर से उन्होंने आर्म्ड कर रखा है। उस कैंप को वो टाइगर कैंप कहते हैं, और ताकि वो आसपास के जो गांव हैं उसकी उसकी रक्षा कर सकें या उस पर नज़र रख सकें।
जी खुशबू, और ज्ञानवापी परिसर के सर्वे को चुनौती दी गई थी मस्जिद कमेटी ने और उस पर कल सुनवाई भी हुई इलाहाबाद हाई कोर्ट में। आज फिर से साढ़े नौ बजे से उस पर सुनवाई होनी है। 28 अगस्त को लंबित केस पर अदालत फैसला देने वाली है, निर्णय देने वाली है। और जनसत्ता और इंडियन एक्सप्रेस की खबर हम बता रहे हैं, दोनों में लगी है। नागालैंड में महिला आरक्षण लागू न करने पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से, केंद्र सरकार से सख्त लहजे में कहा है कि केंद्र अपनी राज्य सरकारों के प्रति नरम है। सुप्रीम कोर्ट की जो पीठ है उसने नागालैंड स्थानीय निकाय चुनाव में महिलाओं के लिए जो तैंतीस फीसदी आरक्षण लागू न करने पर बयान दी है। इसके अलावा पीठ ने राज्य सरकार को फटकार लगाई है और सख्त लहजे में कहा है कि नागालैंड की जो स्थिति है, विशेष स्थिति है, उसका हवाला देकर केंद्रीय प्रावधान को लागू करने से बचा नहीं जा सकता है। केंद्र सरकार इस मामले से अपना पल्ला नहीं झाड़ सकती है, खास करके तब जब राज्य में उसकी अनुकूल सरकार हो। अच्छा खुशबू, मणिपुर से खबर यह है कि मणिपुर सरकार जो है, वो 718 म्यांमार रिफ्यूजी को वापस भेजना चाहती है और इसको लेकर उसने असम राइफल्स से बात की है। और मणिपुर से एक इंसिडेंट और सामने आया है कि मणिपुर में महिला के साथ जवान ने छेड़खानी की है, ज़बरदस्ती उन्हें छू रहा था और वीडियो आने पर बीएसएफ ने उन्हें सस्पेंड कर दिया है, केस भी दर्ज किया गया है। और मेघालय सीएम ऑफ़िस पर जो हमला हुआ, जिस पर हम लोगों ने कल के आज के अखबार में बात की, उस मामले में 22 आरोपी गिरफ़्तार हो गए हैं। इनमें बीजेपी की दो महिला नेता शामिल हैं, दो टीएमसी नेताओं पर भी उकसाने का आरोप लगा है। खुशबू अगर विदेशी खबरों पे आए तो बीबीसी की सबसे पहली स्टोरी में देख रहा था कि चीनी विदेश मंत्री qin gang जो लापता हैं, उन्हें पद से हटा दिया गया है। आठ महीने पहले वो मंत्री बने थे, अब उनकी जगह वांग ई लेने वाले हैं, जो कि पहले भी विदेश मंत्री रह चुके हैं। रूस ने यूक्रेन के न्यूक्लियर प्लांट्स में माइन बिछाई है, ऐसा यूएन ने दावा किया है। और उसने ये भी कहा है कि ये जो पूरा फैसला है, ये कानून तोड़ता है। इस पर जेलेंस्की का भी बयान आया है कि रूस प्लांट को तबाह करना चाहता है।
और आज 26 जुलाई है तो आज की तारीख इतिहास में क्या जगह रखती है, अब वो जान लेते हैं। तो 26 जुलाई 1999 को भारतीय सेना ने करगिल के युद्ध में पाकिस्तान को धूल चटाई और आज ही के दिन हर साल करगिल विजय दिवस मनाया जाता है। 1945 में आज ही के दिन ब्रिटेन के चुनावों में विंस्टन चर्चिल की हार हुई थी। 1908 में अमेरिकी खुफिया एजेंसी एफबीआई की स्थापना हुई। तो आज के पॉडकास्ट में फ़िलहाल इतना ही। इस पॉडकास्ट को प्रोड्यूस किया है कुमार केशव ने, साउंड डिज़ाइन नितिन रावत का था। ख़ुशबू कुमार के साथ थे आप। नमस्कार।